टंगन से एक हीरन तेहलते तेहलते ना जाने किस रास्ते पर भटक गया और किसी दूसरे के जंगल में जा पहुचा वो खुद भी हेरान हो गया कि वो कहां आ गया है चलते चलते उसे रास्ते में एक बारा सिंगा मिला जो देखते ही समझ गया कि हीरन उस जंगल में नया है तुम तो इस जंगल के नहीं हो, तुम यहाँ कैसे आए? हाँ भाई मैं अपनी जंगल का रास्ता पठक गया हूँ और वही वापस जाने का रास्ता जून रहा हूँ ओ ऐसी बात है फिर तो तो बहुत बड़ी कलती कर रहे हो इस जंगल में बहुत से जंगली जानवर है जो दोसरों को मार कर खा जाते हैं अगर किसी ने तुम्हें देख लिया तो बहुत बड़ी दिक्कत में पढ़ जाओगे ऐसा कहे कर बारा सिंगा वहां से चला गया और हिरन समझा यूँ ही मुझे डरा रहा है ये जंगल मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इसे पूरा घूमकर ही अपने जंगल वापस जाओ चलते-चलते अचानक उसका पैर सोय हुए शेर की पूछ पर जाए पड़ा शेर ने हिरन को देख लिया और सो से गुर राया तुम्हारी पुहमक के तुम मुझ पर पैर रखो यके मारी हिरन की जान सूख चुकी थी हिरन बड़ी तेजी से दूसरी और अपने जान बचा कर भागने लगा शेर भी उसके पीछे भागा हिरन भागते भागते अपने जंगल के रास्ते को पकड़ लेता है लेकिन शेर की रफ्तार के आगे खुद को नहीं बचा पता रास्ते में ही शेर उसे दबोच लेता है और खा जाता है अब शेर को एक नए जंगल का रास्ता पता चल जाता है शेर ने देखा कि ये नया जंगल बहुत बड़ा है और यहां बहुत से जानवर है उसने आगर जार कर देखा जंगल पे इतने सारे हीरन थे उन सब को देखकर उसका मन लचा गया एके करके उसने सब को खाना शिरू कर दिया अब जंगल के सभी हीरन असुलक्षित थे हीरन के सरडार ने कहा हमें कुछ करना हो गए नहीं तो ये शेर हम सब को खा जाएगा तब ही छोटा हीरन कहता है सरडार मुझे लगता है हमें 15 दिनों तक छुप जारा चाहिए हम सब 21 दिन तक भूक रह सकते हैं लेकिन मैंने सुना है कि शेर कीवल 15 दिन तक भूका रह सकता है अगर हम 15 दिन जाडियों में छुपे रहे तो ये भूका रहेगा और यहां से चला जाएगा सब ही उस पच्चे की बात को मान लेते हैं और 15 दिनों तक जाडियों में छुपे रहते हैं जब 15 दिनों तब शेर को कोई हीरन नहीं मिलता तो वो अपने जंगल वापस लोट जाता है सभी हीरन उस छोटे नन्हे हीरन की बहुत कारीफ करते हैं अरे वाह तुमने हम सब को बचा लिया, तुम्हारी तरकी बहुत अच्छी थी इसलिए कहते हैं समझदार कोई भी हो सकता है, बड़ा भी और छोटा भी एक दिन मुर्गी अपने तीन छोटे छोटे चूजे लेकर दाना चुक रही थी तब ही उसने देखा एक चूजा पर इसे गड़े में जागिरा अरे ये क्या हुआ, मेरा बच्चा ये तो अभी बहुत छोटा है, आप इसे बाहर कैसे निकालू मुर्गी जोर-जोर से चिल्लाने लगी, तब ही उसका मालिक वहां गया अरे क्यों चिल्ला रही हो, क्या बात है फिर उसने देखा कि चोटाल सा चूजा गड़े में गिरा पड़ा है उसे बड़े प्यार से उसे बाहर निकाला और उस गड़े को हमेशा के लिए बंग कर दिया मुर्गी अपने मालिक को बहुत पसंद करती थी, क्योंकि वह हमेशा उसका अच्छे से ख्याल रखता था कभी कोई-कभी रहने नहीं देता था एक दिन मुर्गी के मालिक ने मुर्गी से कहा मुझे पैसो की बहुत जरूरत है, क्या मैं तुम्हारे चूजे बेच सकता हूँ तुम्हे बुरा तो नहीं लगेगा ना, मुझे पैसो की बहुत ज़ादा जरूरत है मुर्गी हाँ, बेच दीजिए मालिक मुर्गी ने भारी मन से हा कर दी और मालिक ने चूजे बेच दिये चूजे बेच कर उसे बहुत अच्छे दाम मिले अरे वाह चूजे बेच कर इतना अच्छा पैजा मिला अगली बार भी एज़ा ही करूँगा अगली बार जब मुर्गी को बच्चे हुए तब फिर से मालिक दी कहा मुझे पैसो की बहुत जरूरत है क्या मैं तुम्हारे चुजे बेच दू मुर्गी समझ चुकी थी कि अब मालिक लाची होता जा रहा है उसने मालिक दे कहा आप इतनी जल्दी क्यों कर रहे हैं कुछ दिन में मेरे बच्चे बड़े हो जाएंगे और फिर उनके भी बच्चे होंगे इस तरह आपका खुद का अंडो का व्यापार हो सकता है आप जल्द बाजी में थोड़े लालच में पढ़कर गलती कर रहे हो मालिक अब मालिक को उसकी यह बात अच्छे से स्टमा जा चुकी थी मुझे माफ कर दो तुम ठीक कहती हो कुछ पैसों के लिए मैं कितना स्वार्थी हो गया था आज के बाद तुम्हें नहीं बेचूंगा इस तरह मुर्गी ने अपनी और अपने बच्चों की जान बचा ली शिकारी को सीख एक बाद एक शिकारी जंगल में शिकार करने जा रहा था तब ही उसको साप जमीन पर पड़ा हुआ दिखाई दिया शिकारी डर गया और साप को लाठी से पीसे लबा लेकिन साप ने शिकारी से कहा मुझे छोड़ तू अगर तुम मुझे माना चाहते हो तो तुम मुझे मार सकते हो लेकिन इससे पहले मुझे सभी से कुछ जानना है मेरी इक अंत्यम इच्छा है शिकारी को अचानक साप पर दया आ गई और उसने कहा आखरी इच्छा? क्या है तुम्हारी आखरी इच्छा? मैं जानना चाहता हूं कि मनुष्य किस प्रकार के होते हैं मगर उसमें तुम्हारी मैं कोई मदद नहीं कर सकता आप केवल मुझे कुछ देर के लिए जिन्दा छोड़ दीजिए मैं कुछ जानवरों से इस बारे में जानना चाहता हूं चीक है मगर उसके बाद मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं ठीक है और इस तरहां शिकारी ने साप से वादा ले लिया कुछी दिने बाद वहां से एक गाए गुजरी साप ने गाए से पूछा प्यारी गाए आप मुझे बताएं इंसान कैसा होता है वह अच्छा होता है या बुरा गाए ने जवाब किया इंसान हमें बालते हैं मगर बखले में हम भी दोने दूद देते हैं लेकिन कभी हमारा शुक्र यादा नहीं करते शिकारी नी कहा हम बहुत मूर्ख हैं जो इस पूरी गाएं की बाते सुन रहे हैं चलो सांप बस तुम्हें अपना जवाब मिल गया मगर ये सही जवाब नहीं है तो क्यों ना मैं आते हुए बैल से ये प्रश्न कर लो ठीक है कर लो सांप ने गुजरते हुए बैल से पूछा क्रेपिया आप हमें बताए इंसान के बारे में वो कैसा है और क्या सोचता है मैंने अपने जीवन में बहुत इंसान देखे कड़ी मेहनत करते हैं लेकिन बतले में हमें केवल मारते हैं यह संकर शिकारी को बहुत बुरा लगा तुम इन लोगों की बाते मत सुनो जाओ तो पेड़ से बात कर सकते हो हम पेड़ों को पानी देते हैं ठीक है पेड़ महराज आप तुझे बताईए इंसान कैसे होते हैं और क्या सोचते हैं पेड़ ने जवाब दिया मैंने इंसान को फल फूल और रहने के लिए जाया दी लेकिन वह मेरी शाखाओं और लगणियों को काटता रहता है मुझे जड़ से मिटा देता है जब शिकारी ने सभी के बात सुन ली तब शिकारी ने साप से गहा हम इतने स्वार्थी हैं साप आप जा सकते हो मुझे तुम्हें मारने का कोई अधिकार नहीं मुझे सभी से माफी मांगनी चाहिए चानवर और पेड़ तो हमारे रक्षक हैं और हम इन्हें काट डालते हैं और मारते हैं साप वह से जड़ा गया सीथ हमें उन सभी के प्रति आभार करना चाहिए जो हमारी मदद करते हैं साप रिस्साइकल और छड़ी राजू अक्षा का सबसे होशियां गड़का चाहिए मेरे क्लास में हमेशे प्रथमाता उसका एक दोस्त था मानू मानू और राजू एक साथ स्कूल आया जाया तक तके राजू हमारा स्कूल हमारी बढ़के खितरे दो है इस गुणा चर्णा कड़ता है मैं तो तो जाता हूँ अब हमें थोड़ा से चलतर प्रकूई इच्छी शुच्छा में गए है तो उसमें हमें सम्कूछ नहीं का आवाँ चाहिए मनू हाँ, तुम खी कहते हो, लेकि मुझे तो बहुत चच्छ जाता हूँ अच्छा, तुलिब है मैं कोशिश करिए कि इस तरी सी कूछ स्कूल होगा है अगर स्कूल होगी, तुम बहुत उसमें स्कूल असामी से बाट जाएंगे और भी बिना ठिके है न और वहाँ, यह दो बहुत अच्छा आइडिया है हाँ, तुम्हें ठीक हाँ, आई यह दो बहुत अच्छा है बर स्कूल हाई भुता से मैं अपने पिताजी के करूँ, शार्चिन में नहीं साइकल दे लाँगे ठीक है, और इस कूल के देखियो पिताजी, स्कूल बहुत हो रहा है आप मुझे एक साइकल जो लेगा बरुपे, उन जाना असान हो जाएगा पिताजी, मैं अपने साइकल देखिया ना जोके पिछे, इमसे ले हक्ने हो, उने पिराणी है, तो कि अपने काम का सकती है बहुत बहुत चुक्रिया पिताजी मैं रुपी शेक्षी अच्छी दूस के बाद चाता है सब ये दिन से लागा पिताजी चाहिए अई बहुत दूस मोद आ गया, तोहारे के लिए एच्छी फोमत अच्छी है वाँ तिजो खी चाहा, तिका जी पहुत अच्छी है, ने के विश्पशी है नोहीं वेकों ये खटा ना से जोगी है इसमें पले मतरी ही में इसमें अच्छा दाएज़का इसमें बशल भीगा जी । विष्पारिया के पासे हैं। वाजो लोगे चोपे से बाइडाई, काॉर अबाई कि बाणिकार आप, बाणिक कि बाणी तिर्स्पते बीदियने, कि बाणिकार जाता है! जो चुब यदो बाज़ों करके जो बाद हाना जो पया जो जो बहुआ है यह views casazamि οπο settlementi Like एजियआ तर से कमया हेहल कि इत जज संपना हो भी कटा हु़ा है सीस को भाव का लुछाप करता है भी जजय की का? आर फे लचा, जड़ पचोमागा एजिन के जजिता llama ऐसर ने बुछा हुआ इस जजिता है जज जढाई हुआर है पिल्गो मेलेtailու जर लेतरम को myśla मे ==== सारो feather वेस्ष只是 मेलों किसमें जरिपसे मेलेacağ शोप्समें जरिपस मेले सुआते JACO से मेले। isol किसमें पिर אנחנו किसमें पाटे वर्यों मेलें अभने आपक्वें जरपतां सुए्छर बजलेक 50 क किसमें जर कोले जरेश again कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल झाल